हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? आई होप बहुत अच्छे होंगे और क्लासेस को एंजॉय करेंगे। आज हम लोग देखने वाले हैं उत्तर प्रदेश से जुड़े हुए most important क्वेश्चंस को, जिसमें आज हम लोग 40 प्रश्नों को डिस्कस करने वाले हैं बच्चों, जो विभिन्न एग्जाम में आए हुए हैं। तो सारे प्रश्न आपके चुनिंदा हैं और आपको क्लास में लास्ट तक बने रहना है। क्लास को शेयर लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। चलिए शुरुआत करते हैं आज की क्लास की। आज आपका पहला प्रश्न है, निम्न में से साटक वस्त्र निर्माण का प्रमुख केंद्र कौन सा था? आपको बताना है साटक वस्त्र निर्माण का प्रमुख केंद्र कौन सा था। आपके सामने ए है वाराणसी, बी है मथुरा, सी है श्रावस्ती और डी है कौशाम्बी। चार ऑप्शन आपके सामने हैं, आपको देना है जवाब। निम्न में से साटक वस्त्र निर्माण का प्रमुख केंद्र कौन सा था? और ये most important है बच्चों, आपका ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है, वाराणसी। नेक्स्ट क्वेश्चन, अवध का अंतिम नवाब कौन था? most important बच्चों, कई बार आया है और आप लोगों को पता होगा। अवध का अंतिम नवाब कौन था? ए है सादत खां, बी है वाजिद अली शाह, सी है शुजाउद्दौला और डी है सफदरजंग। चार ऑप्शन आपके सामने और आप सभी को निश्चित ही इसको पता होगा क्योंकि कई बार पूछा गया है। लास्ट जो है नवाब वो है वाजिद अली शाह। अठारह सौ सत्तावन के क्रांति के समय इनको गिरफ्तार कर लिया गया था। राज्य में देवा शरीफ कहाँ पर स्थित है? आपको बताना उत्तर प्रदेश राज्य में देवा शरीफ कहाँ पर स्थित है। ए है सीतापुर, बी है बाराबंकी, सी है कानपुर और डी है मेरठ। चार ऑप्शन है आपके सामने, आपको देना है जवाब। देवा शरीफ कहाँ है? एग्जाम में बहुत बार आया है और ये जो उत्तर है वो है आपका ऑप्शन नंबर बी बाराबंकी में। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, राज्य में कुशीनगर किस लिए प्रसिद्ध है? उत्तर प्रदेश राज्य का कुशीनगर क्यों प्रसिद्ध है बच्चों? चार ऑप्शन आपके सामने हैं और आप सभी को पता है। ए है महात्मा बुद्ध का जन्मस्थल, बी है बुद्ध का परिनिर्वाण, सी है बुद्ध का बोध मतलब ज्ञान की प्राप्ति, इसी को बोध कहा जाता है, और डी है इनमें से कोई नहीं। और आप सभी को पता है कि कुशीनगर क्यों फेमस है। ये हिस्ट्री का भी क्वेश्चन है और आपके यूपी से भी जुड़ा है, जो कि यूपी का इतिहास भी महत्वपूर्ण है। तो बुद्ध का महापरिनिर्वाण हुआ था यहाँ पे, याद रखिएगा ऑप्शन नंबर जो बी है ये बिल्कुल सही है। आजीवक संप्रदाय के प्रवर्तक मक्खली गोसाल की जन्मभूमि थी। मक्खली गोसाल जो आजीवक संप्रदाय के समर्थक हैं या प्रतिपादक हैं या जनक हैं, इनका जन्मभूमि क्या है? ए है इलाहाबाद, बी है श्रावस्ती, सी है मथुरा और डी है कौशाम्बी। देंगे जवाब बच्चों कौन सा है जो सही उत्तर हो जाएगा। हम लोग बहुत फास्ट चलेंगे बिना एक मिनट समय गवाए। प्यारे बच्चों आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि क्लास को ज़रूर शेयर कर दिया करें और क्लास में आप लोग ज़रूर उपस्थित रहें। सारे प्रश्न इंपॉर्टेंट हैं और आप लोगों के लिए बहुत ही उपयोगी साबित होंगे। तो याद रखेंगे जो सही है वो है आपका कौशाम्बी। कौशाम्बी में जन्म हुआ था मक्खली गोसाल का। निम्न में से कौन सा मेला सही, कौन सा मेल सही नहीं बच्चों, यानी कि सुमेलित नहीं है, सुमेलित नहीं है बताना है। आपके सामने ऑप्शन है ए में है के डी सिंह, क्या लखनऊ में है इनका मतलब जो है के डी सिंह बाबू जो स्टेडियम है क्या ये लखनऊ में है? दूसरा है गुरु गोविंद सिंह, क्या ये लखनऊ में है? तीसरा है आपका ग्रीन पार्क, क्या ये कानपुर में है? और चौथा है आपका महात्मा गांधी, क्या ये मेरठ में है? आपको बताना ये जो सारे स्टेडियम है थोड़ा सा उल्टा पुल्टा हो गया है तो इसको जो है समझ लीजिएगा। के डी सिंह स्टेडियम कहाँ पे है आपको बताना, लखनऊ में है। गुरु गोविंद सिंह स्पोर्ट क्या लखनऊ में है? क्या ग्रीन पार्क स्टेडियम कानपुर में है? क्या महात्मा गांधी स्टेडियम मेरठ में है? कोई एक है जो सुमेलित नहीं है बच्चों। ऑप्शन आप सभी को मैंने दिखा दिया, क्वेश्चन एक बार फिर से देख लीजिए कौन सा सुमेलित नहीं है और आप सभी को इसका उत्तर दे देना है। और आप सभी को इसका उत्तर पता चल चुका है because ये क्वेश्चन लीक हो गया है। ऑप्शन नंबर फोर <laughs> यानी कि डी बिल्कुल सही है। महात्मा गांधी मेरठ स्टेडियम ये सही नहीं है, बाकी आपका बिल्कुल सही है। उत्तर प्रदेश में दाल अनुसंधान संस्थान कहाँ है? most important question बच्चों, बहुत बार आया है। ए है इलाहाबाद, बी है कानपुर, सी है मथुरा और डी है लखनऊ। आपके हिसाब से क्या है उत्तर दीजिएगा जवाब फटाफट। तो याद रखेंगे जो सही है वो है आपका ऑप्शन नंबर बी, कानपुर में है आपका दाल अनुसंधान संस्थान, कानपुर आपका सही उत्तर हो जाएगा। राज्य में ओबरा ताप विद्युत केंद्र कहाँ पर स्थित है? आपको बताना है उत्तर प्रदेश राज्य में ओबरा ताप विद्युत केंद्र कहाँ है। मोस्ट इंपॉर्टेंट, ए है मिर्जापुर, बी है सोनभद्र, सी है आपका ललितपुर और डी है इलाहाबाद। बताएंगे ओबरा ताप विद्युत जो आपका <clears throat> केंद्र है ये उत्तर प्रदेश राज्य में कहाँ है बच्चों? देखिए आपके हिसाब से क्या है जो सही हो जाएगा। तो जो सही है वो है आपका ऑप्शन नंबर ए यानी कि मिर्जापुर। ऑप्शन नंबर ए मिर्जापुर में है ओबरा विद्युत आपका संस्थान। चंदौसी ताप विद्युत केंद्र राज्य के किस जिले में है? आपको बताना है आपको चंदौसी ताप विद्युत केंद्र राज्य के कौन से जिले में है बच्चों? पहला है इलाहाबाद, दूसरा है मिर्जापुर, तीसरा है आगरा और चौथा है मुरादाबाद। most important question और आप सभी को इसका उत्तर पता होना चाहिए। ऑप्शन नंबर जो सही है वो है आपका डी, मुरादाबाद में है आपका चंदौसी ताप विद्युत केंद्र। उत्तर प्रदेश राज्य में रिहंद ताप विद्युत केंद्र कहाँ पर स्थित है? उत्तर प्रदेश राज्य में रिहंद बांध बताना है बच्चों, मोस्ट इंपॉर्टेंट। वहाँ से रिहंद नदी गुजरती है जहाँ पे रिहंद बांध बना हुआ है। तो आप सभी को ये पता होना चाहिए ये कौन सा इलाका है, कौन सा जिला है। ये है सोनभद्र जिला जहाँ से रिहंद नदी गुजरती है और उसी पर है रिहंद बांध। उत्तर प्रदेश राज्य का जन घनत्व कितना है? 2011 की जनगणना के अकॉर्डिंग मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके सामने। ए में है 723 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर, बी में है 850 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर, सी में है 643 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर, डी में है 829 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बच्चों, और इसका जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन नंबर डी, 829 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर।
उत्तर प्रदेश में खेलकूद परिषद का गठन किस शहर में किया गया है? आपको बताना उत्तर प्रदेश में खेल कूद परिषद का गठन कहाँ किया गया? ए है लखनऊ, बी है इलाहाबाद, सी है वाराणसी और डी है कानपुर। चार ऑप्शन है आपके सामने और आपको इन ऑप्शंस की सहायता से देना है जवाब। उत्तर प्रदेश में खेलकूद परिषद का गठन किया गया है लखनऊ में, याद रखिएगा लखनऊ में किया गया है खेलकूद परिषद का गठन। नेक्स्ट क्वेश्चन, सन 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश की कुल जनसंख्या कितनी है? 2011 की जनगणना के अकॉर्डिंग उत्तर प्रदेश की जनसंख्या बतानी है बच्चों। तो आपके सामने ऑप्शन देखिए, ए है सत्रह करोड़ पंचानवे लाख इक्यासी हज़ार सात चार सौ सतहत्तर, बी में है अट्ठारह करोड़ पंचानवे लाख इक्यासी हज़ार चार सौ सतहत्तर, सी में है उन्नीस करोड़ पंचानवे लाख इक्यासी हज़ार चार सौ सतहत्तर, डी में है बीस बीस करोड़ पंचानवे लाख इक्यासी हज़ार सात सौ चार सौ सतहत्तर। तो आप सभी को पता है ऑप्शन नंबर सी सही है। हालांकि अभी जनसंख्या बहुत ज़्यादा बढ़ गई है क्योंकि हमने बहुत ही ज़्यादा जनसंख्या वृद्धि की है और इंडिया भी चाइना से भी आगे निकल चुका है जनसंख्या में। उत्तर प्रदेश का ज़िला जो सबसे ज़्यादा राज्यों की सीमा को स्पर्श करता है, उत्तर प्रदेश का कौन सा ज़िला है जो सबसे ज़्यादा राज्यों की सीमा को टच करता है? मिर्ज़ापुर, सोनभद्र, वाराणसी और इलाहाबाद। और आप सभी को इसका उत्तर पता है क्योंकि एग्जाम में कई बार पूछा गया है बच्चों। जो सही है वो है आपका ऑप्शन नंबर बी, सोनभद्र अकेले चार राज्यों को टच करता है, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, बिहार और झारखंड। इंपॉर्टेंट है बच्चों बी ऑप्शन। देश की कुल जनसंख्या में उत्तर प्रदेश जनसंख्या का कितना प्रतिशत योगदान देता है? आपको बताना है भारत की जनसंख्या में उत्तर प्रदेश का कितना योगदान है। ए है दस दशमलव बारह प्रतिशत, बी है सोलह दशमलव उनचास प्रतिशत, सी है सत्रह दशमलव बत्तीस प्रतिशत और डी है बारह दशमलव छाछठ प्रतिशत। तो ये बच्चों इंपॉर्टेंट है, देखिए आपके लिए ऑप्शन नंबर जो बी है ये सही है, याद करिएगा सोलह दशमलव उनचास प्रतिशत। उत्तर वैदिक काल में उत्तर प्रदेश को कहा जाता था? आपको बताना उत्तर वैदिक काल में उत्तर प्रदेश को क्या नाम दिया गया? ए है पांचाल देश, बी है मध्य देश ऑब्लिक ब्रह्मर्षि ऋषि देश, सी है हिंदू देश और चौथा है इनमें से कोई नहीं। आपके सामने चार ऑप्शन हैं और आपको बताना उत्तर वैदिक काल में यूपी को किस नाम से जाना जाता था? तो इस समय इसे मध्य देश या ब्रह्मर्षि ऋषि देश कहा जाता था। उत्तर प्रदेश का निर्यात जोन कौन सा है? उत्तर प्रदेश का निर्यात जोन कहाँ है बच्चों? ए है आगरा, बी है मथुरा, सी है कानपुर और डी है लखनऊ। बताना है आपको उत्तर प्रदेश का निर्यात जोन किसे माना जाता है या कहाँ पे है? तो याद रखेंगे जो सही है वो है ऑप्शन नंबर डी लखनऊ। ये भी एग्जाम में कई बार पूछा गया है। संत कबीर ने किस स्थान पर शरीर त्याग दिया था? कौन सा प्लेस है जहाँ पे संत कबीर दास का जो है निर्वाण हुआ है या उन्होंने अपने शरीर को त्याग दिया? ए है राजपुर, बी है मगहर, सी है मेरठ और डी है लोधेश्वर। और आप सभी को पता है कि संत कबीर ने जहाँ पे अपना शरीर त्यागा है वो है आपका आ, संत कबीर नगर का मगहर।
उत्तर प्रदेश में खेल सामान बनाने का सबसे बड़ा केंद्र किस शहर में स्थित है? देखिए यहाँ कंफ्यूज मत होइएगा। कह रहा है कि उत्तर प्रदेश में खेल सामान बनाने का सबसे बड़ा केंद्र किस शहर में है। अब इन ऑप्शंस में से कौन सा है जो सही हो जाएगा? तो इन ऑप्शंस में जो सही है वो है आपका कानपुर। ऑप्शन नंबर बी सही है बच्चों। ऑप्शंस के अकॉर्डिंग उत्तर देना है आपको। उत्तर प्रदेश में खेल सामान बनाने का सबसे बड़ा केंद्र जिस शहर में है वो है आपका कानपुर। उन्नीसवें कॉमनवेल्थ खेल में उत्तर प्रदेश की सोनिया चानू ने किस खेल में रजत पदक प्राप्त किया था? ये उन्नीसवें कॉमनवेल्थ खेल की बात हो रही है। उत्तर प्रदेश में से सोनिया चानू ने किस खेल में रजत पदक जीता था बच्चों? ए है आपका भारोत्तोलन, बी है कुश्ती, सी है जिम्नास्टिक और डी है तीरंदाजी। ओहो, आपको उत्तर दिखा दिया मैंने, तो उत्तर तो लीक हो चुका है, आप सभी को पता चल चुका है कि आपका ऑप्शन नंबर जो ए है यही सही है। भारोत्तोलन से जुड़ी हुई हैं सोनिया चानू। कुरु राज्य की राजधानी कौन सी थी बच्चों? चार ऑप्शन आपके सामने हैं। ए है आसंदीवत, बी है काम्पिल्य, सी है अहिछत्र, डी है हस्तिनापुर आब्लिक इंद्रप्रस्थ। बताएंगे कुरु राज्य की राजधानी कौन सी थी? तो आप सभी को पढ़ाई हूँ सोलह महाजनपद में हस्तिनापुर, इंद्रप्रस्थ, यानी कि सोलह महाजनपद का मतलब है ऋग्वैदिक काल, उत्तर वैदिक काल के दरमियान ये सारी चीज़ें आप लोगों को पढ़ाई गई हैं। निम्न में से किसने अयोध्या अभिलेख प्रचलित करवाया था? most important question बच्चों, अयोध्या अभिलेख को प्रचलित करवाने वाले कौन हैं? ए है पुलकेशिन, बी है रामदेव, सी है रामचंद्र और डी है धनदेव। most important question आपको बताना है अयोध्या का जो लेख है, अभिलेख है, इसको किसने लिखवाया है? उसको लिखवाने वाले व्यक्ति का नाम है धनदेव और इन्होंने अश्वमेध यज्ञ भी किया था। किस काल, किस कला शैली में बुद्ध की प्रतिमा का पहली बार विकास हुआ? कौन सी कला शैली है जिसमें पहली बार बुद्ध प्रतिमा बनाई गई है? ए है अमरावती कला, बी है मथुरा कला, सी है गुप्त कला और डी है मौर्य कला। इनमें से किस कला में पहली बार बुद्ध की प्रतिमाएं बनाई गई हैं बच्चों? याद रखेंगे जो सही है वो है आपका मथुरा कला। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है। मथुरा कला को संरक्षण किस वंश के शासकों ने दिया है? most important बच्चों, आर्ट एंड कल्चर हिस्ट्री सब में पढ़ाई हूँ। ए, ए है कुषाण काल, बी है सातवाहन काल, सी है गुप्त काल और डी है मौर्य काल। बताएंगे बच्चों most important question, मथुरा कला, गांधार कला को जिन्होंने विकसित किया या जिन्होंने संरक्षण दिया या जिनके संरक्षण में फला फूला वो थे आपके कुषाण। कुषाण जिस वंश के थे कनिष्क। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट है। 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश की साक्षरता दर राष्ट्रीय औसत से कितना कम है? आपको बताना 2011 के अकॉर्डिंग भारत की जो साक्षरता दर है उसकी अपेक्षा यूपी की साक्षरता दर कितना कम है, कितने का अंतर है दोनों में?
ए है एक दशमलव सात जीरो प्रतिशत, बी है चार दशमलव तीन दो प्रतिशत, सी है पाँच दशमलव दो आठ प्रतिशत और डी है दो दशमलव छः जो है शून्य प्रतिशत। बताएंगे बच्चों क्या है जो सही हो जाएगा। most important question बताना है, देश की और राज्य के बीच साक्षरता में कितना अंतर है। ऑप्शन नंबर जो सही है वो है सी, पाँच दशमलव दो आठ प्रतिशत। दो हज़ार एक से 2011 के बीच राज्य की दशकीय वृद्धि दर में कितनी कमी आई? 2001 से 2011 के बीच अगर बात करें तो उत्तर प्रदेश की जो दशकीय वृद्धि है उसमें कितनी कमी आई थी? ए है छः दशमलव चार तीन प्रतिशत, बी है पाँच दशमलव छः सात प्रतिशत, सी है सात दशमलव आठ नौ प्रतिशत और डी है पाँच दशमलव छः सात प्रतिशत। बताएंगे बच्चों आपके हिसाब से कौन सा है जो सही हो जाएगा। most important है, आपका ऑप्शन नंबर जो सही है वो है आपका ऑप्शन नंबर डी, पाँच दशमलव सात छः प्रतिशत। 2011 की जनगणना के अनुसार राज्य की दशकीय जनसंख्या वृद्धि कितने प्रतिशत रही? most important बच्चों बताएंगे। 2011 की जनगणना के अनुसार राज्य की दशकीय जनसंख्या वृद्धि दर कितनी प्रतिशत रही? ए है अठारह दशमलव एक दो प्रतिशत, बी है उन्नीस दशमलव चार पाँच प्रतिशत और सी है इक्कीस दशमलव जीरो पाँच प्रतिशत और आपका डी है बीस दशमलव जीरो नौ प्रतिशत। बताएंगे बच्चों आपके हिसाब से कौन सा है जो सही हो जाएगा, और जो सही है वो है ऑप्शन नंबर डी, बीस दशमलव जीरो नौ प्रतिशत का दशकीय वृद्धि दर हुआ है उत्तर प्रदेश में। इम्पॉर्टेंट है बच्चों, ध्यान दीजिएगा, एग्जाम में पूछा गया है। उत्तर प्रदेश में पुरा पाषाणकालीन सभ्यता में अधिकतर उपकरण बनाए गए थे। आपको बताना उत्तर प्रदेश में पुरा पाषाण काल में जो हथियार बनाए गए हैं वो अधिकतर बनाए गए हैं कैसे? ए में है क्वार्ट्जाइट पत्थर से, बी है तांबा से, सी है लोहे से और डी है इनमें से कोई नहीं। बताएंगे बच्चों, पढ़ाई हूँ आप लोगों को हिस्ट्री में, बहुत आसानी से बता सकते हैं कि पूरा पाषाण काल में जो लोग हैं वो किस पत्थर का हथियार बना रहे थे? क्वार्ट्जाइट पत्थर का बना रहे थे। बाद में जैस्पर चट और फिर चकमक, इस तरह के हथियार प्रयोग करने लगे थे। धान की खेती करने के साक्ष्य कहाँ से प्राप्त हुए हैं? उत्तर प्रदेश का कौन सा प्लेस है जहाँ से धान की खेती का साक्ष्य मिला है बच्चों? ए है सराय नहर राय, बी है कोल्डिहवा, सी है मगह महगढ़ा और डी है इनमें से कोई नहीं। देखते हैं आप लोग क्या उत्तर देने वाले हैं। शानदार प्रश्न है और आप सभी को पता है कि उत्तर प्रदेश से कोल्डिहवा से धान की भूसी के साक्ष्य मिले हैं, धान का साक्ष्य मिला है। ऑप्शन नंबर बी सही है। 2001 की तुलना में वर्ष 2011 में उत्तर प्रदेश की साक्षरता में कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई है? आपको बताना है एक से लेकर के 11 के बीच उत्तर प्रदेश की साक्षरता में कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई? चौदह दशमलव तीन जीरो प्रतिशत या तेरह दशमलव तीन छः प्रतिशत या सी है बारह दशमलव आपका तीन चार प्रतिशत और डी है दस दशमलव दो एक प्रतिशत। तो उत्तर अगर आप लोगों ने देख लिया होगा तो आप लोग चीटिंग कर लेंगे, अगर आपने नहीं देखा है तो ऑप्शन नंबर आपका बी सही है, तेरह दशमलव तीन छः प्रतिशत की वृद्धि हुई है।
उत्तर प्रदेश के किस जिले को सबसे कम वर्षा प्राप्त होती है? उत्तर प्रदेश का <clears throat> कौन सा जिला है जिसको सबसे कम वर्षा प्राप्त होती है? ए है मथुरा, बी है आगरा, सी है वाराणसी और डी है इलाहाबाद। बताएंगे बच्चों, कई बार आयोग के द्वारा ये पूछा गया है। उत्तर प्रदेश का सबसे ज़्यादा जो वर्षा प्राप्त करता है वो है आपका गोरखपुर और देवरिया, और सबसे कम जो प्राप्त करता है वो है मथुरा और उसके बाद आगरा। तो ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है। महाजनपद काल में कोसल जनपद की पुरानी प्रमुख नगरी, आपको बताना महाजनपद काल में कोसल जनपद की प्रमुख नगरी थी साकेत, कपिलवस्तु, कुशीनगर या काम्पिल्य। तो आप सभी को पता है कुशीनगर तो होगा नहीं, काम्पिल्य तो होगा नहीं, कपिलवस्तु भी नहीं होगा, क्या होगा? साकेत। तो कोसल जनपद से जुड़ी हुई जो नगर है या वो है आपका साकेत, और यही इसका प्राचीन नाम भी है। महाजनपद काल में पांचाल देश की राजधानी थी। पांचाल देश की राजधानी बतानी है आपको, आपके सामने है ऑप्शन ए में है कपिलवस्तु, बी में है अहिछत्र, सी में है मांडी, डी में है कन्नौज। बताएंगे बच्चों महाजनपद काल में पांचाल देश की राजधानी क्या थी, और ये भी most important है। आपका ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है, अहिछत्र थी। ये हिस्ट्री में भी आता है और यूपी के हिस्ट्री में भी आया है। कोयला पर आधारित कौन सा ताप विद्युत केंद्र कानपुर में स्थित है? most important question बच्चों, कोयला पर आधारित ताप विद्युत कौन सा केंद्र है जो कि आपके कानपुर में है? ए है पनकी ताप विद्युत केंद्र, बी है परीक्षा ताप विद्युत केंद्र, सी है चंदौसी ताप विद्युत केंद्र और डी है अनपरा ताप विद्युत केंद्र। बताएंगे बच्चों, शानदार प्रश्न है और आयोग के द्वारा कई बार पूछा गया है। सारे प्रश्न आयोग के द्वारा पूछे गए हैं और आगे भी पूछे जाएंगे। most important क्लास है आप सभी के लिए। किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हो तो आप लोगों को ये सारी चीज़ें बिल्कुल और बिल्कुल कॉन्फिडेंस के साथ याद होनी चाहिए। बारह ताप विद्युत एवं करछना ताप विद्युत केंद्र की स्थापना किस जिले में की गई है? आपको बताना है बारह ताप विद्युत एवं करछना ताप विद्युत केंद्र की स्थापना किस जिले में की गई है बच्चों। most important, ए है इलाहाबाद, बी है सहारनपुर, सी है कानपुर और डी है सोनभद्र। और इसका जो उत्तर है वो है आपका ऑप्शन नंबर ए, इलाहाबाद में है बारह ताप विद्युत और करछना ताप विद्युत केंद्र। राज्य में दादरी ताप विद्युत परियोजना कहाँ पर स्थित है? राज्य में दादरी ताप विद्युत परियोजना कहाँ पर स्थित है बच्चों? most important है। ए है आगरा, बी है सहारनपुर, सी है गौतम बुद्ध नगर और डी है मुरादाबाद। बताएंगे आपके हिसाब से क्या है जो सही होगा जवाब। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है, गौतम बुद्ध नगर में है आपका दादरा जो, दादरी ताप विद्युत परियोजना। नेक्स्ट क्वेश्चन है बच्चों आपके सामने, गैस पर आधारित आंवला ताप विद्युत परियोजना उत्तर प्रदेश में कहाँ पर स्थित है? शानदार प्रश्न है, उत्तर सोच समझ के दीजिएगा। आप सभी को ये सारे फैक्ट बिल्कुल और बिल्कुल लर्न होने चाहिए।
ए है सोनभद्र, बी है मेरठ, सी है मिर्जापुर और डी है बरेली। क्या है बच्चों जो सही हो जाएगा? आंवला ताप विद्युत परियोजना आपके मेरठ जिले उत्तर प्रदेश में, मेरठ कह रही बरेली उत्तर प्रदेश है। डी ऑप्शन है बच्चों, बरेली उत्तर प्रदेश। बाबत, बाबतपुर हवाई अड्डा किस ज़िले में है? बाबतपुर हवाई अड्डा किस ज़िले में है बच्चों? डिटेल क्लास में पढ़ाई हूँ। ए है लखनऊ, बी है बनारस, सी है इलाहाबाद और डी है मुजफ्फरनगर। तो आप सभी को मैंने बताया था कि ये कहाँ है, आपके बनारस में है। बाबतपुर हवाई अड्डा बनारस में है। महात्मा गांधी स्टेडियम राज्य के किस शहर में है? आपको बताना है महात्मा गांधी स्टेडियम राज्य के कौन से शहर में है बच्चों? ए है लखनऊ, बी है रामपुर, सी है इलाहाबाद और डी है मुजफ्फरनगर। देखते हैं आप लोग क्या देने वाले इसका जवाब। और इसका जो उत्तर है वो है आपका ऑप्शन नंबर बी, रामपुर में है महात्मा गांधी स्टेडियम। याद रखेंगे रामपुर में है। चौधरी चरण सिंह हवाई अड्डा कहाँ पर है? इसका उत्तर तो मेरे सभी बच्चों को पता होगा, डिटेल में भी पढ़ाई हूँ। लखनऊ में, रामपुर में, इलाहाबाद में, मुजफ्फरनगर में। तो ये भी आपके लिए आसान है और बहुत आसानी से आप बता सकते हैं। चौधरी चरण सिंह हवाई अड्डे को ही अमौसी हवाई अड्डा भी कहा जाता है और ये आपके लखनऊ यानी कि राजधानी में स्थित है। ये थे आज के most important 40 MCQs। उम्मीद है क्लास अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज़ बच्चों क्लास को शेयर, लाइक और कमेंट करना ना भूलें। क्लास में उपस्थित जरूर रहा करें। आप ही के लिए सारी मेहनत की जा रही है, आप लोग नहीं रहते हैं तो बिल्कुल अच्छा नहीं लगता। आज के लिए इतना ही, थैंक।